आज हम अपना एलजबर में नया सेशन शुरू कर रहे हैं और इस सेशन में हम कुछ ऐसे नुमेरिकल्स को देखेंगे जो की आसानी से किये जा सकते हैं बट कुछ बच्चों को जिनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलती या प्रॉपर किसी इंसिटूट में नहीं जा रहे हैं वो तो वहां पर उनको यह नहीं प्रजलता है कि इन सारी नुमेरिकल्स को हम ऐसे भी कर सकते थे जैसे भी हम करना सीखेंगे वो लोग क्या करते हैं वो लोग फॉर्मला लगाके उसको सॉल्व करते हैं क्योंकि उन्होंने स्कूल में ऐसी सिखा हुआ है तो आज हम थोड़ा सा उसको सीखेंगे किस तरह से हम बहुत कम टाइम पिरेड में उस नुमेरिकल को कर सकते थे बिना किसी फॉर्मले के और जह टीक है तो आपको परैसे करेंगे यहां पर धिहान से लेकिए सबसे पहले आप 13 पर धिहां जाएगे तो अप सबसे पहले देखिए कि 13 के आसपास ऐसा कॉनसा नंबर है ज Alma साहिए तो आपने देखा कि 3 का स्कुर e關 कितना होता है 9 4 का स्कुर e关 कितना होता कि 16 ठीक है अच्छा अब 13 से तो 9 और 16 दोनों ही लग भलब भलब पास में है ठीक है अच्छा ये किसका स्क्वार है 3 का स्क्वार है 4 का स्क्वार है अब अगर आप इन दोनों में से किसी एक को 3 मानते for example एक को मैं 3 मानता तो अगर एक को 3 मानता हूं तो इस equation के हिसाब से b की value कितनी आनी चाहिए 2 आनी चाहिए तो अगर मैं यहां से यह मानके चलता हूं कि मैं 9 को choose करता और a को मान लेता कि वो 3 है तो इस equation के हिसाब से b की value कितनी आती 2 आती तो अब हम देखेंगे कि क्या यह value इस equation को satisfy कर रही है अगर इसको satisfy कर रही है तो हम इसी के साथ चलेंगे अगर यह satisfy नहीं करती है इस equation को तो फिर हम इसको choose करते है ठीक है तो इसको choose नहीं करने का reason क्या है कि यह satisfy नहीं करेगा भी है मैं आपको दिखा देता हूँ तो जैसे कि A को मैंने लिया 3 तो B कितना होगा 2 तो अगर मैं 3 का square करूँ तो 9 2 का square करूँ तो 4 9 plus 4 कितना होता है 13 मतलब यह value satisfy कर रही है एक बच्चा बोलेगा sir आपने 4 क्यों नहीं लिया तो मैं माल लेता हूँ चलो A की value कितनी है 4 है तो उसके साब से B की value कितनी होने चीवन इस equation के हिसाब से अब इसका square करेंगे तो 16 हो जाएगा इसका square करेंगे तो 1 य साइर सी बात है बात समझ में आगई आसान है तो आपने कोई भी formula नहीं लगाया ठीक है अच्छा आप आपको ऐसा थोड़ा सा लग रहा होगा sir यह सोचना पड़ेगा time जाएगा ऐसा नहीं बिल्कुल भी time नहीं जाएगा आप जब practice कर लोगे तो आपके दिमाग में अप स्क्वाइर का सम कितना होगा तो आपने सोचा कि 56 जो है उस 56 के आसपास ऐसा कौन सा perfect cube मुझे मालूम है तो 4 का cube किया तो 64 हो गया और 3 का cube किया तो 27 हो गया यह किसका cube है 3 का यह किसका cube है 4 का तो 56 के जादा करीब कौन है 64 है तो जाहर से बात है जो जादा करीब होगा उसको हम choose कर लेंगे बिना किसी शक के तो अब हमने सोच लिया कि A की value कितनी है 4 है अगर A की value 4 है तो इस equation के हिसाब से B की value 2 होनी चाहिए तभी इनका difference 2 आएगा अब हम देखते हैं कि इस equation के हिसाब से हमने B तो निकाला अब क्या ये दोनों value इस equation को satisfy कर रही है A की value कितनी है 4 है तो उसका square कितना होगा 16, B की value कितनी है 2 तो उसका square कितना होगा 4, इनको जोड़ेंगे तो कितना हैगा 20, तो यह आगया आपका answer समझ में आया कोई भी formula नहीं लगाना है आपको आसानी से हो जाएगा, ठीक है चली, एक और देखते है मालनीजे, यहाँ पर फिर सी A cube minus B cube दिया हुआ है और A minus B दिया है, आपको A plus B निकालना है तो अच्छा, यहाँ पर यह A plus B निकाला इसके पहले वाले में A square plus B square निकाला तो यहाँ पर A plus B A square plus B square, A cube minus B cube कुछ भी दे सकता A upon B, A plus B upon A minus B कुछ भी दे सकता, अगर आपको A और B की value मालूम है तो यहाँ पर पुट्टी तो करना है आपको तो अब हमने यहाँ पर देखा कि यह 117 है तो 117 के आसपास perfect cube कौन-कौन से है तो 4 का cube तो 64 हो गया, 5 का cube 125 हो गया जाहिर सी बात है कि 125 जादा करीब है 117 के तो यह किसका cube है, 5 का cube है तो हमने A को क्या मान लिया, 5 मान लिया अगर A को 5 मानेंगे तो जाहिर सी बात है, इस equation के हिसाप से B की value कितनी होनी चाहिए 2 होनी चाहिए, तो क्या यह value इसको भी satisfy कर रही है, तो ध्यान से देखो इसका cube कितना होगा 125, इसका cube कितना होगा 8, तो इसका difference कितना हो जाएगा 117, तो मतलब सही है तो आपको निकालना क्या है, A plus B तो A plus B कितना होगा, 5 plus 2 मतलब कितना आ जाएगा, 7 यह बात समझ में आ गई, यह बहुत आसान है बहुत easy है, ठीक है अभी तक आप क्या करते थे कि आप लिखते थे कि A minus B का cube है तो वो A cube होगा minus B cube होगा, minus 3 A B होगा A minus B होगा इस तरह से आप solve करते थे तो इसमें बहुत time चला जाता है ठीक है, चलिए, देखते है यहाँ पर लिखा है कि X, Y जो है, वो 8 है और X plus Y अगर 8 है और X, Y 15 है, तो बताओ X cube minus Y cube क्या होगा अब यहाँ पर आके बच्चा फस जाता है वो ही सोचता है कि अभी तक तो सर क्या कर रहे थे, जो square वाला term लेते थे, या cube वाला term लेते थे और उसके आसपास का perfect square यह perfect cube ढूणते थे पर यहाँ तो sum दिया हुआ है और multiplication दिया है और उपर से यहाँ पर X cube plus Y cube नहीं है यहाँ पर X cube minus Y cube है तो यह बहुत tension वाली बात आजाती है कि सर यह कैसे निखा लेंगे मतलब एक बच्चा सोचेगा सर चलिए मैं मान लेता कि मैं X plus Y का cube उपन करता तो मुझे क्या मिलता X cube plus Y cube plus 3xy फिर X plus Y तो मैं क्या करता X plus Y के लोग यहाँ पुट कर देता X plus Y के लोग यहाँ पुट कर देता X plus Y के लोग यहाँ पुट कर देता तो मैं X cube plus Y cube तो निकाल लेता बट सर यहाँ पर तो x q minus y q दिया है ना तो ऐसा तो नहीं यह printing mistake है मैंने का नहीं printing mistake नहीं कोशन सही है कैसे होगा सर तो यहाँ पर ध्यान से देखो बहुत ही आसान कोशन था अगर आप थोड़ा सा सोचते तो आराम से हो जाता कैसे अब आप सोचो कैसे कौन से दो नमबर हैं जिनको अगर मैं add करूँ तो 8 है और उन्हीं दो नमबर को अगर multiply करूँ तो 15 है तो आपके दिमाग में आना चाहिए 5 और 3 5 और 3 को जोड़ोगे तो 8 हैगा multiply करोगे तो 15 हैगा तो सर यह तो satisfy हो रहा है इसका मतलब ही हो गया कि अगर x की value 5 और y की value अगर मैं 3 मालनू तो इनका cube का difference मुझे निकालना है तो यह कितना हो गया 125 यह कितना हो गया 27 यहां से कितना आएगा 98 यह तो आ गया answer तो बहुत ही आसान था समझ में आया तो कभी कभी questions बहुत आसान होते हैं बट हमारा जो approach होता है उस question को करने का उसके वज़े से हमें time लगता है और उस वज़े से हम success नहीं पापाते है plus y is equal to 6 और x cube plus y cube is equal to 72 तो बताए यह x y कितना होगा तो यहां पर सोचा कि 72 है तो 72 के आसपास perfect cube कौन सा हो सकता है तो 4 का cube कितना हो जाएगा 64, 5 का cube कितना हो जाएगा 125, तो यह 4 का cube है जाइव से बात है 64 जादा करीब है तो हमने क्या मान लिया x को हमने मान लिया 4 अगर x 4 है तो y कितना होगा 2 होगा, क्योंकि x plus y 6 दिया होगा तो देख लेते हैं कि यह 64 होगा इसका cube इसका cube 8 होगा इसको add करेंगे तो 72 होगा हा मतलब सही है तो आपको x into y चाहिए तो x into y कितना होगा 4 into 2 मतलब 8 तो यह आपका answer आ गया अब जिससे इस numerical के अगर बात करें कि यहां लिखा है कि if a plus b plus c is equal to 10 a square plus b square plus c square is equal to 38 a b c is equal to 30 तो बताइए कि 1 upon a, 1 upon b, 1 upon c का sum कितना होगा और a cube plus b cube plus c cube की value क्या होगा अब इसको अभी तक जैसा हम कर रहे थे कि हम जैसे square वाला part लेते थे और उसके nearest जो perfect square था उसको सोचते थे फिर उसमेंसे जो करीब होता था उसको कोई b value assume कर लेते थे कि a की होगी, b की होगी और फिर आगे proceed करते थे यहां पर ऐसा क्यों नहीं कर सकते क्योंकि यहां पर तीन values है अगर आप एक के value मान भी लोगे तो बाकी दो के value कैसे निकालोगे है ना होता है a square plus b square plus c square और आपका plus twice of a b b c और a c मैंने का हाँ होता है तो बस कुछ नहीं करना सर a plus b plus c की value 10 दी है तो उसका square कर दीजिये मैंने का very good a square plus b square plus c square की value 38 दी है मैंने का very good यह twice हो गया और यह value निकालनी है मैंने का हाँ यह तो बहुत अच्छा कर रहे है आप तो यह 100 हो गया 100 मैं से 38 गया कितना बचेगा 62 उसको 2 से divide करेंगे तो कितना आएगा 31 कैसे आया बता देता हूँ जैसे कि यह value हो गई आपकी 100 minus 38 और यह जो 2 है यह नीचे आ जाएगा इसके तो यह आपको solve करने पे मिलेगा 31 तो यह हो गया a b plus b c plus a c मैंने का हाँ ठीक है सर बट सर अभी जो value निकाल नहीं थे वो तो यह है और यह है अभी तो आपने यह निकाला है मैंने का कोई बात नहीं तो 1 upon a plus 1 upon b plus 1 upon c की value कितनी होगी LC हम ले ले तो क्या हो जाएगा a b c और यहाँ पर क्या हो जाएगा a b plus b c plus a c अब a b plus b c plus a c की value कितनी है 31 और a b c की value given थी कितनी 30 तो यह आ गया आपका पहला वाला answer कि 1 upon a plus 1 upon b plus 1 upon c की value क्या होगी अच्छाँ, सर सर, अब दूसरा वाला पार्ट बचाए है. कौन से वाला पार्ट ? A Q मेर्म2 Q मेर्म2 Q प्लस Q उन्ने का ठीक है। ऐसा कर लेते हैं। इस व्यक्व dysdo प्रोश IS क्या कर देखिए इस व्यक्व Accept- Quand The As approval ए देखिए aq plus bq plus cq minus 3abc is equal to a plus b plus c और bracket के अंदर a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus ac मैंने कहां लगा सकते हैं क्यों नहीं लगा सकते हैं लगाने को क्यों नहीं लगा सकते हैं तो आपको तो इसकी value निकालनी है तो यह हो गया aq plus bq plus cq minus 3 into abc की value कितनी है 30 a plus b plus c की value कितनी है 10 यहाँ पर a square plus b square plus c square की value कितनी है 38 minus abc ac की value अभी निकाली थे आपने कितनी 31 तो यह aq plus bq plus cq is equal to 90 यह वाला part उथर जाएगा 90 हो जाएगा plus यह 38 में से 30 बन जाएगा कितना बचेगा 7 7 into 10 कितना 70 तो इसको solve करने भी कितना आएगा 160 तो sir यह तो आ गया मैंने का बिल्कुल बहुत अच्छा लगा मुझे कि आपको यह आता है बहुत अच्छी बात है और ऐसा करना भी पड़ेगा आपको आपके पास 24 भी नहीं है मैं मानता हूँ इस बात को but सोड़ा सा अगर ध्यान देते तो हो सकता था यह question इससे जल्दी हो जाता कैसे हो जाता sir तो मैंने कहा देख लेते हैं कि आप सोचो कि आपके पास दिया हुआ है कि कोई 3 नंबर है और तीनों नंबर का जो sum है वो कितना है 10 तीनों नंबर के square का sum कितना है 38 और तीनों नंबर का multiplication कितना है 30 तो कुछ सोच के देखो कि अगर 2, 3 और 5 सोचें कि वो नंबर 2, 3 और 5 है कैसे आ रहा है देखो 30 को क्या लिख सकते हो 6 x 5, 5 x 6, 10 x 3 तो आपको ये चीज़तों समझ में आ जाएगे कि 2 into 3 into 5 करने से आपको 30 तो मिल रहा है फिर 2 plus 3 plus 5 करने से आपको 10 भी मिल रहा है फिर 4 और 9 और 25 करने से आपको 38 भी मिल रहा है मतलब ये नमबर यहाँ पर दी गई इन तीनों कंडिशन को सैटिस्वाई कर रहा है इसका मतलब यह है कि यह वैलू हम ले सकते हैं तो यह जो वैलू है यह क्या है 1 upon A plus 1 upon B plus 1 upon C यह ultimately है क्या ABC AB plus BC plus AC तो बस पुट कर दो ABC की वैलू तो 30 है AB plus BC plus AC मतलब AB मतलब 6 BC मतलब 3 और 5 15 और AC मतलब 2 और 5 10 यह हो गया तो यह solve करोगे तो 15 और 6, 21 और 10, 31 तो 31 by 30 आजाएगा यह यह तो आगया answer दूसरा A Q plus B Q plus C Q चाहिए तो A को क्या माना 2 तो 2 का Q कितना हो गया 8 3 का Q कितना हो गया 27 5 का Q कितना हो गया 125 ठीक है 27 और 5 कितना हो गया 35 तो 35 और 125 को जोड़ोगे तो कितना आएगा 160 आएगा न तो यह तो और जल्दी आगए तो जरा सा अगर आप ध्यान देते तो आप यहाँ पर समझ सकते थे कि यहाँ पर आप A B C की जो वैलू है वो 2 3 5 3 2 5 5 3 2 5 2 3 जो भी मानना चाहिए आप मान सकते थे ठीक है आपका answer आ जाता समझ में आया आसान है, easy है ठीक है, चलिए, देखते है यहाँ पर लिखा हुआ है कि अगर A प्लस B प्लस C की वैलू 3 है और A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर प्लस C स्क्वेर की वैलू 6 है तो बताई ये ABC की वैलू क्या होगी और साथ ही साथ आपको दिया गया है कि 1 अप्लस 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 C का सम 1 है तो आपने सोचा A प्लस B प्लस C 3 के बराबर है A स्क्वेर प्लस B स्क्वेर प्लस C स्क्वेर 6 के बराबर है और 1 upon A plus 1 upon B plus 1 upon C 1 के बराबर है तो यहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है और आपको निकालना क्या है? A, B, C निकालना है तो फिर तो ऐसा करो फिर तो टेंशन मतलो फिर तो डारेक्ट कर लो ठीक है? और थोड़ जल्दी कर लो तो A plus B का स्क्वेर क्या होता? देख लो A स्क्वेर होता है B स्क्वेर होता है C स्क्वेर होता है फिर ट्वाइस ओफ कितना होता है? A, B, B, C और A, C होता है तो A plus B plus C के लोग कितनी है? 3, 3 का स्क्वेर कितना हो गया? 9 a square plus b square plus c square की विए कितनी है 6 तो इधर आएगा तो कितना हो जाएगा minus 6 upon इसका 2 आजाएगा तो आपको मिलेगी value a b plus b c plus c a की जो की कितना हैगा 3 by 2 ये बात समझ में आगई बट सर हमें निकालना क्या है हमें तो a b c निकालना है तो मैंने देखा कि sir 1 upon a plus 1 upon b plus 1 upon c की value कितनी दिये 1 इसका क्या मतलब है इसका मतलब है कि a b plus b c plus a c upon a b c कितना है 1 है तो आपको ये पता चल गया कि अगर a b c को इधर भेज़ दोगे तो a b c into 1 कितना होगा a b c which is equal to कितना a b plus b c plus a c which is equal to कितना 3 by 2 तो ये आपका answer आगे समझ में आया ठीक है अब जहाँ पर आपको formula लगाना पढ़ सकता है जहाँ पर आपको ऐसा लग रहा है कि ज्यादा सोचेंगे तो time waste होगा तो वहाँ पर अगर आपको formula लगाना पढ़ रहा है तो उसको थोड़ा सा जल्दी लगाओ अब आपको ये समझाना था तो मैं ये पूरा formula लिखना पढ़ा ये तो ये आप दिमाग में भी देख सकते हो कि इसका जो square होगा उसके सामने क्या आएगा ये आएगा plus twice of क्या आएगा a b b c a c आएगा तो मतलब इसका square मैसे इसको minus कर दो कितना आएगा तो ये आप थोड़ा सा जल्दी कर सकते हो ठीक है जैसा कि मैंने आपसे पहले भी कहा है कि सब कुछ आपके practice के उपर है चलो एक और देखते है यहाँ पर लिखा हुआ है कि x cube plus y cube 35 है और x plus y आपके पास 5 है तो बताओ 1 upon x plus 1 upon y कितना होगा तो एक बच्चा सोचेगा कि सर इसको x, y, lc, m ले लें तो ये हो जाएगा x plus y अब x plus y तो 5 है x, y नहीं है तो x, y हम यहाँ से निकाल लेंगे तो वो क्या बोलेगा सर x plus y जो है उसका cube के अतना होता है x cube plus y cube plus 3xy और फिर x plus y तो x plus y की value यहाँ पर 5 दी गई है तो 5 का cube करेंगे x cube plus y cube की value 35 दी गई है 3xy यहाँ है और x plus y की value 5 है तो इसको solve करेंगे तो xy निकल जाएगा मैंने का हाँ बिलकुल निकल जाएगा वो यहाँ put कर देंगे sir तो answer आजाएगा मैंने का बहुत अची बात है बहुत शानदार मैंने का बहुत अची बात है आप इतना दिमार चला रहे है बहुत अच्छी बात है इसमें कोई बुराइं नहीं है है ना वो बच्चा जो भी ऐसा सोच रहा है वो तो logical जा रहा है ना बेटा अगर उसको यह चीज नहीं मालू है तो कैसे पता होगी बढ़ आप यह सोचो कि क्या आप यह सोच सकते हो कि ऐसे कोई दो नंबर जिनका sum 5 होता है और फिर उगर उनी नंबर का cube करके जोड़ें तो 35 होता है तो आपने सोचा 2 और 3 को जोड़ेंगे तो कितना होगा 5 दो का cube होगा 8 तीन का cube होगा 27 27 और 8 कितना हो रहा है 35 इसका मतलब वो दो नंबर क्यों है दो और 3 है तो अब आपको मालूम चल गया कि यह इसकी value किसके बराबर थी x plus y upon xy x plus y upon xy तो आपने x plus y कितना हो गया 5 और xy कितना हो गया 6 तो यह आपका answer आगया बात समझ में आगी xy मतलब x के लो 2 या y के लो 3 या उल्टा भी माल लो तो अभी 6 आएगा ना 2 into 3 करो 3 into 2 करो 6 आएगा ना तो 5 by 6 तो यह आपका answer ठीक है तो आपको कहने का मेरा मतलब यह है कि जो traditional तरीके हैं उससे जाने में कोई बुराई नहीं है बड़ उससे time थोड़ा सा जाएगा और यह सारी चीजें अगर आप practice करोगे तो आपकी जानगार एक लिए बता दूँ कि a की पावर 4 प्लस a स्क्वेर बी स्क्वेर प्लस b to the power 4 का जो formula होता है वो होता है a स्क्वेर प्लस b स्क्वेर प्लस a b into में a स्क्वेर प्लस b स्क्वेर माइनस a b ठीक है अब इस पूरे को अगर आप a मानो और इस पूरे को आप b मानो तो यह लिखा a प्लस b और इस पूरे को आप a मानो और इसको b मानो तो यह लिखा a माइनस b तो a प्लस b a माइनस b क्या होगा a स्क्वेर माइनस b स्क्वेर तो मतलब a स्क्वेर प्लस b स्क्वेर का स्क्वेर minus a b का square तो जब इसको solve करोगे तो आपको ये मिलेगा इसमें कोई दिक्कत तो ये तो बात हो गई formula समझाने की बट आपको यहाँ पर करना क्या है वो देख लो यहाँ पर आपको करना क्या था कि यहाँ पर आपको a पर power 4 a square b square b की power 4 की value कितनी दी गई है 8 और इसकी value कितनी दी गई है 4 यहाँ पर दी गई है तो आपने साथ में क्या लिखा हुआ a square plus b square minus a b तो आपने यहाँ से निकाल लिया a square plus b square minus a b is equal to कितना 2 ये बात समझ में आगई अब आपने सोचा कि sir हमारे पास a square plus b square plus a b तो था ही कितना था वो? 4 था और हमें निकालना क्या है? हमें a b निकालना है तो इन दोने equation को एक दूसरे में से subtract कर दो तभी आपको a b वाला पार्ट मिलेगा add करोगे तो a b वाला पार्ट कर जाएगा तो आपने क्या किया इस वाले में से इस वाले को subtract कर दिया तो a square b square वाला पार्ट चला जाएगा twice of a b is equal to 2 आएगा तो a b की value आएगी 1 तो यह आपका answer आगे है ठीक है? इसको और भी जल्दी किया जा सकता है अगर आप अपनी speed को बढ़ाएंगे अगर आपको यह चीज़ मालूम है तो आप mentally भी कर सकते हैं कि a square plus a square b square plus a to the power 4 plus b to the power 4 की value क्या होती है a square plus b square plus a b और a square plus b square minus a b जिसमें से a की value 4 दिये तो 8 को 4 से divide करेंगे तो 2 आएगा इसका मतलब a square plus b square minus a b वाला पार्ट आगया और यह वाला पार्ट हमारे पास था इन दोनों को एक दूसरे सब्ट्रेक करेंगे तो यह भी आ जाएगा ठीक है? चलो आगे देखते हैं यहाँ पर थोड़ा सा कुछ नया सीख रहे है अभी तक जो किया था उससे थोड़ा सा अलग है क्या है यह देख लेते हैं यहाँ पर लिखा है 2x-y upon x plus 2y is equal to 1 by 2 तो बताइए 3x-y upon 3x plus y की वेलू क्या होगी? अब इसको करने का एक तरीका होता है बच्चे क्या करते हैं? क्रॉस मल्टिप्लाइ करते हैं मैं पहले आपको बताता हूँ आप लोग क्या करते हो आप लोग करते हो twice of 2x-y is equal to x plus 2y और आपका एप्रोच होता है कि इसको मल्टिप्लाइ करेंगे और फिर x को साथ में, y को साथ में करेंगे ऐसी समझते हो न आप इसको आप थोड़ा सा जल्दी करो आगे से जब भी आप इसको करो तो थोड़ा सा जल्दी करो कैसे कर सकते हो, मैं आपको बता देता हूँ देखो यहाँ पर अब इस 2 को जब आप यहाँ पर मल्टिप्लाइ करोगे 2x से, तो यह 4x होगा और ये x जब यहाँ multiply होगा तो क्या बनेगा x अब जो भी बड़ा है उसके बास छोटे वाले को भीज दिया करो तो ये वाला part 4x बन गया 2 से multiply होके और ये वाला x है यहाँ पर तो जब 4x के पास x आएगा तो बचेगा कितना 3x आएगा is equal to अब ये 2 जब इससे multiply होगा ये क्या लिखाता है? minus y लिखाता है तो minus 2y होगा और ये वाला जो है ये इधर जाएगा बन के पास तो ये कितना होजाएगा? 2y होगा अब minus 2y 2y के पास आएगा तो कितना बन जाएगा? 4y तो जाहिर सी बात है कि x upon y की value आ जाएगी 4 upon 3 अब आपको कुछ नहीं करना अब आप मानलो कि x की value 4 है और y की value 3 है कुछ लोग क्या करते हैं x की जगा 4 upon 3 times of y पुट करते हैं और solve करते हैं उससे कोई फायदा नहीं है उससे time ही waste होगा answer अभी भी सेम आएगा आपने मानलिया कि x की value 4 है y की value 3 है तो उस हिसाब से यहाँ पर 3 into x लिखा है ठीक है तो 3 into x का मतलब कितना हो जाएगा अब x को आपने 4 माना है तो कितना हो जाएगा 12 ये बात समझ में आगी और y को कितना माना अपने 3 माना अब 3x फिर से कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा और y को कितना माना 3 तो ये कितना हो जाएगा 12 में से 3 गया तू 9 और ये कितना हो गया 15 3 से काटेंगे तू 3 upon 5 तो ये आपको क्या जाएगा answer आजएगा समझ मैं है तो किस तरह से आपका एप्रोच होना चीए वो चीज यहाँ पर आपको सीखनी है सवाल को solve करना यहाँ पर important नहीं है क्योंकि हर बच्चा वहाँ पर सवाल को solve करने ही जा रहा है बट कम समय पर जल्दी अगर आप करते हैं तो ही आपका success rate बढ़ेगा ठीक है चलिए एक और देखें इसी के जैसा यहाँ पर लिखा है twice of a plus thrice of b upon 5a plus 6b is equal to 6 by 13 find the value of this तो यहाँ पर भी देखो मैं क्या करने वाला हूँ यह जो 13 है जब यह 2a से multiply होगा तो कितना बनेगा 26a और यह जो 5a है जब यह 6 से multiply होगा तो कितना बनेगा 30a 30a ठीक है तो कौन बढ़ा है 30 और 26 में से 30 तो 30 के बाद 26 को बहजो तो आपको क्या मिलेगा 4a मिलेगा यह बात समझ में आ गई 26 और 30 का difference उसके बाद फिर इस से multiply होगा तो क्या मनेगा 39b और इस से multiply होगा यह 6 तो कितना बनेगा 36 अब कौन बढ़ा है 39 39 के पास 36 बहजो कितना हो जाएगा 3b हो जाएगा समझ में आ है इसका मतलब a upon b की जो value है वो 3 by 4 आ गई तो a की value 3 है और b की value कितनी है 4 है तो बस हो गया अब आपको यहाँ पर क्या लखना है 2 of a square plus 3 of b square upon ab यह मैंने आपके लिए लिखा है इतना तो मैं नहीं लिखता क्यूं लिखता क्यूं नहीं लिखता क्यूंकि यहाँ पर a square की value क्या करता 9 9 to 10 कितना होता 18 15 16 16 16 into 3 कितना होता 48 18 16 16 यह बात समझ में आ गई कोई दिक्कत कोई परिशानी नहीं तो इसी तरह से आपको करना है ठीक है चलिए एक और देखते हैं यहाँ पर जैसे लिखा है कि 1.5 x is equal to 0.04y तो बताइए इसकी वैलू क्या होगी तो सबसे पहले आपने x upon y की वैलू निकाल ली तो y को आप लिख स लिखते हो 4 upon 100 into यहाँ पर यह क्या आ जाएगा x यह x है यह y है यह धर आया y तो 0.04 के नीचे 1.5 जाएगा तो 0.04 को 4 by 100 लिख लिए और 1.5 को 15 और यहाँ ओपर 10 लिखती है तो यह इसको 10 बनाएगा यह 2 और यह 5 बनेगा अलटिमेटली आपके पास 2 upon 75 आएगा तो बस आ y plus x upon x plus y का square लिखा हुआ है ठीक है तो मैंने इसको इस तरह से लिख दिया तो यह पार्ट यह पार्ट तो चला जाएगा अब y minus x चाहिए तो y minus x मतलब 73 हो गया और y plus x मतलब 77 हो गया बात समझ में आ गई तो यही आपका क्या आ गया एंसर आ गया तो आसान था यह तो easy था चलिए एक और देखते हैं मानलीजे आपको लिखा है p upon a plus q upon b plus r upon c is equal to 1 and a upon p plus b upon q plus c upon r is equal to 0 p q r 0 नहीं है a b c b 0 नहीं है find the value of p square upon a square plus q square upon b square plus r square upon c square यह question आपको करना है तो यह यहां पर दिया है कि यह value 0 नहीं है अब यह value 0 नहीं है तो क्या होता है कुछ बंच्चे जो क्या करते हैं इसको 0 समझ के solve कर लेते हैं Q upon B को मैं Y मानू और R upon C को अगर मैं Z मानू तो ये जो है ये क्या लिखा हुआ है ये लिखा हुआ है X plus Y plus Z is equal to 1 और ये क्या लिखा हुआ है अगर ध्यान से देखो तो P upon A का उल्टा है A upon P, Q upon B का उल्टा है B upon Q, R upon C का उल्टा है C upon R मतलब ये एक दूसरे केर ऐसी परोकल ने है मतलब ये 1 upon X plus 1 upon Y plus 1 upon Z की value कितनी है 0 है जिसको हम ऐसे लिख सकते है XY plus YZ plus ZX is equal to कितना 0 तो ये चीज़ आगई यहाँ पर ये चीज़ आगई यहाँ पर ये चीज़ आपको पता चल गए अब आपसे जो पूछ रहा है उसको देखो हो वो क्या है आपको बोल रहा है कि P square upon A square जो कि आपने अभी X माना था तो ये क्या है X square ये क्या है Y square ये क्या है Z square ये आपने assume किया नहीं है यहाँ पर कि ये XYZ है अगर तो ये X square plus Y square plus Z square लिखा है अब X square plus Y square plus Z square होता क्या है x plus y plus z का square minus twice of xy plus yz plus zx यह बात समझ में आ गई ऐसा होता है जिसमें से xy plus yz plus zx की value तो 0 है तो बच्चा सिर्फ कितना x plus y plus z का square जो की x plus y plus z कितना है 1 है तो 1 का square कितना होगा 1 तो x square मतलब यह p square upon a square y square मतलब यह q square upon b square z square मतलब यह r square upon c square इसका value कितना है 1 है तो यह आपका answer आ गया समझ में आया आसान है ठीक है थोड़ा सा lengthy लग रहा होगा इसलिए lengthy लग रहा होगा क्योंकि आपने यह पहले अगर पहली बार पढ़ रहे हैं 1 upon y 1 upon z का सम है इसका मतलब यह x y plus y z plus z x is equal to 0 दिया हुआ है तो इसका मतलब यह हुआ कि x square plus y square plus z square is equal to क्या होगा है ना तो यह दिमाँ में सारे चीज़ आप कर सकते हो ठीक है चलो एक और देखते है अब यह जो अभी इसके बात से यह जो numerical शुरू हुआ है यह सारे हम options से करेंगे क्योंकि इन सारे questions को जब आप इसने अपने school times में किया होगा तो यह आपको बड़े tough लगते होंगे squaring on both side, fake, इधर से उधर करो तो time बहुत waste होता बट paper में आएगा objective paper है आपको कम time में इसको करना है तो कैसे करेंगे तो हम option के मदद से करेंगे तो जैसे यहां लिखाए कि square root of 4x minus 9 plus square root of 5x plus 9 is equal to 5 plus root 7 तो बताएए x की value क्या है तो x के value आपके पास option है 4, 5, 7, 3 तो अगर मैं पहली value ही choose कर लूँ मालीजे तो x के value अगर यहां पर 4 put करूँगा तो यह 4 into 4 कितना हो जाएगा 16, 16 में से 9 जाएगा तो कितना बचेगा, 7 तो यह under root of 7 तो यह यहां पर under root of 7 दिखाई दे रहा है, ठीक है अच्छा, फिर मैंने यहां पर put के x के value 4, तो 4 plus 4 into 4 कितना हो जाएगा, 16, 16 plus 9 कितना हो जाएगा, 25 25 का square root कितना होगा, 5 तो यह 5 आगया, तो वो यहां दिख रहा है इसका मतलब 4 को put करने से LHS और RHS बराबर आ रहा है इसका मतलब मेरा answer कितना है, 4 है मतलब x की value कितनी है, 4 है ठीक है, एक बच्छा बोलेगा sir, put करने में भी time जाएगा, मैंने बच्छा put करने में भी time जाएगा, बट उतना नहीं जाएगा जितना इसको solve करने में जाएगा है न, इसको solve करने में आपको जितना time जाएगा आप चाहें, तो आप try कर सकते put करने में उतना time नहीं जाएगा ठीक है, चले एक और देखते आप जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है, x-7 upon x-3, plus x-2 upon x-9 is equal to 2, आप से बोल रहा है x की value निकालो, तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें भी हम value को put करके देखेंगे, हमारे पास option है minus 5, 5, 4 और minus 4, तो मैंने अगर minus 5 choose किया, तो यहाँ पर अगर x की जगा minus 5 put करोगे, तो minus 5 minus 7 कितना होगा, minus 12 minus 5 minus 3 कितना होगा, minus 8, फिर minus 5 minus 2 कितना होगा, minus 7 minus 5 minus 9 कितना होगा, minus 14, यह इधर से गया, यह इधर से गया, तो यह 3 by 2 होगया, और यह 1 by 2 होगया, अब दोनों का base सेम है 3 plus 1, 4, 4 by 2 मतलब 2, तो यह तो LHS, RHS बराबर आ गया, किस पर आ गया, जब आपने x के जगा, minus 5 रखा, इसका मतलब x की value कितनी है, minus 5 है, तो यह आपका क्या होगा, answer ठीक है, तो असानी से कर दिया, अगर आप ऐसा नहीं करते तो क्या करते, आप इनको cross multiply करते फिर यह दोनों चीज़े आपस multiply होके, इस 2 के पास जाती, quadratic equation मनती, solve करते हैं, और आपका answer आता, time थोरसा जादा लगता, ठीक है चली, एक और देखते हैं अब जैसे यह लिखा हुआ है कि x plus 1 upon x, plus x upon x plus 1, 2, 1 by 6, find the value of x, अब आप अगर इसको value से नहीं करोगे assume करके, मतलब इसको options से नहीं करोगे तो कैसे करते, आप इनको cross multiply करते यहाँ पर और यहाँ पर ठीक है, LCM लेते और solve करते, quality equation मनती, time लगता अगर आप इसको क्या बोलते हैं option से करोगे, तो कैसे करोगे, ध्यान से देखो अब यहाँ पर option में है क्या-क्या 2 है, minus 3 है 2, minus 3, 2, 4 मतलब 2 तो लग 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 तीन options में 2 है, तो अगर मान ले कि 2 इसका answer है मान ले अगर 2 इसका answer है तो सिर्फ 2 भी इसका answer हो सकता है है ना, और यह वाला option भी हो सकता है, यह वाला option भी हो सकता है तो अगर मैंने मान लिया कि 2 तीन जगा है तो इसका मतलब 2 इसका एंसर हो सकता है बट माइनस 3 भी तो हो सकता है तो अगर माइनस 3 हो गया तो फिर यह वाला option होगा और अगर 4 हो गया तो यह option होगा और अगर माइनस 3 नहीं हुआ माइनस 3 नहीं हुआ तो इसका मतलब यह option तो नहीं है ठीक है और ये option भी नहीं है क्योंकि इसमें minus 3 के साथ combination मना है but 2 तो satisfy कर रहा है ऐसा मान के चल रहे थे तो 4 एक बार देख लो अगर 4 भी नहीं किया तो इसका मतलब फिर यही इसका सही answer है समझ मैं और अगर minus 3 कर गया तो फिर ये option इसका सही है तो confuse मतो मैं बता देता हूँ क्या करेंगे कैसे करेंगे तो सबसे पहले मान लो मैंने 2 ही पुट कर दिया अगर मैंने 2 यहां पर पुट किया इस वाले में तो 2 प्लस 1 थी अपॉन 2 तो 2 पुट किया तो 2 अपॉन 3 अब ये LCM लेंगे तो कितना हो जाएगा 6 ये 9 और ये 4 तो कितना हो जाएगा 13 तो इसको क्या लेक सकते हैं 6 तो 12 और ये 1 तो ये आ गया LHS RHS बराबर किस पर आया चब मैंने X की value क्या assume की तो assume की अब चलो एक बार माइनस 3 assume कर लेते हैं मैंनस 3 करोगे तो यहाँ पर अगर मैंनस 3 पुट करोगे ऊपर तो उपर आएगा मैंनस 2 अपॉन मैंनस 3 और यहाँ पर आएगा मैंनस 3 अपॉन मैंनस 2 तो ये गया ये गया ये गया ये गया अब देखो 2 बाई 3 यहाँ भी था 2 बाई 3 यहाँ पर भी था यहाँ पर 3 by 2 यहाँ भी 3 by 2 इसका मतलब इनको solve करोगे तो आपको मिलेगा तो 2 1 by 6 ही इसका मतलब x is equal to minus 3 b satisfy कर रहा है अगर 2 b satisfy कर रहा है minus 3 b satisfy कर रहा है इसका मतलब यही option है मेरा समझ में आया ठीक है तो यह मेरा answer आ गया चलो एक और देखते है जैसे यहाँ पर लिखा है a plus b plus c 6 है और a q plus b q plus c q 36 है और a square plus b square plus c square 14 है तो बताओ a b c की value कितनी होगी ठीक है तो मैंने सोचा यार value एक बार सोच के देखूं क्या तो 6 है 6 तो मैंने एक दो और 3 3, 2, 5 और 1, 6 मतलब जोडने पर 6 आ रहा है मैंने का हाँ अच्छा इसका अगर मैं square करके देखूं चलो तो square करेंगे 1 इसका square करेंगे 4 इसका square करेंगे तो 9, 9, 4, 13, 14 मतलब 14 भी आ रहा है मैंने का चलो अच्छी बात है क्यूब करके देख लते है 1 का cube 1, 2 का cube 8, 3 का cube 27 तो 27 और 8 और 1 मतलब 36 आ रहा है मैंने का हाँ आ रहा है इसका मतलब मैंने जो माना है वो सही है मतलब A की value कितनी 1, B की value कितनी 2 और C की value कितनी 3 तो अब आप से बोल रहा है A into B into C कितना होगा 1 into 2 into 3 तो ये कितना हैगा 6 ये आपका answer आगे समझ में आया आसान है easy है ठीक है अगर आप ये method नहीं adopt करोगे ये इस तरह किसे आप अपना सोच को नहीं बदलोगे तो आपको इसको पूरा solve करना पड़ेगा और solve करने में आपको बहुत time जाएगा ठीक है चलिए देखते हैं next question यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है कि a square plus b square minus 2a minus 2b plus 2ab is equal to 15 तो बताइए a plus b की value कितनी होगी तो अब यहाँ पर हमने सोचा कि यार ये कुछ ऐसा लग रहा है कि ऐसा कोई formula हमें देखा हुआ लग रहा है क्या था वो formula वो देख लेते हैं पहले कि a plus b plus c का अगर आप square करो तो आपो क्या मिलेगा a square plus b square plus c square plus 2ab plus 2bc plus 2ac मिलेगा अच्छा तो मैंने देखा a square तो है यहाँ पर मैंने का हाँ है b square भी है यहाँ पर मैंने का है बट c square नहीं दिख रहा अच्छा कोई बात नहीं 2a भी दिख रहा है मैंने का हाँ 2a भी दिख रहा है बट यहाँ पर क्या दिख रहा है minus का 2a और यहाँ पर 2ac है यहाँ पर दिख रहा है minus का 2b और यहाँ पर दिख रहा है 2bc अच्छा मतलब जहां पर 2A लिखा है ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट यहां पर दोनों में C, C नहीं है दोनों में C जो है वो नहीं है और यहां पर plus में हैं ये दोनों चीज़े और वहाँ पर minus में है तो जाहिर सी बात है कि इन दोनों में क्या चीज़ कॉमन दिखाए दे रही है एक तो c जो दोनों में missing है और plus के जगा minus है इसका मतलब c की value कितनी हो गई है minus 1 हो गई ये बात समझ में आ गई ठीक है तो अगर हम ये conclusion में पहुँच गए कि c की value minus 1 है तो अगर हम यहाँ पर put करके देखें तो कुछ ऐसा दिखाए देगा आपको a plus b minus 1 का square is equal to क्या दिखाए देगा a square plus b square c square का मतलब कितना हो गया 1 फिर ये कितना दिखाए देगा 2ab minus 2b minus 2a ये बात समझ में आगई तो ध्यान से देखाए आपको क्या मिल गया a square b square minus 2a minus 2b plus 2ab a square b square minus 2b minus 2a और plus 2b मिल गया एक्स्टा क्या मिल रहा है 1 मिल रहा है एक्स्टा क्या मिल रहा है 1 मिल रहा है ठीक है तो मैंने क्या किया मैंने इस चीज़ को यहां लिख दिया a plus b minus 1 का square यह बात समझ में आ गए तो इसको अगर मैं open कर रहा हूँ तो मुझे यहां पर 1 क्या मिल रहा है extra मिल रहा है ठीक है यह बात समझ में आ गए तो इस equation में अगर आप दोनों तरफ 1 add कर दो तो यहां पर क्या मिल जाएगा 16 अगर दोनों तरफ यहां पर 1 add कर दोगे तो इसकी जैसे हो जाएगा और यह किसके बराबर है इसके बराबर है तो वो मैंने यहां लिख दिया और यहां पर 1 जोड़ोगे तो यह 16 हो जाएगा अब आप square root लोगे तो आपको क्या मिलेगा a plus b minus 1 is equal to plus minus 4 यह बात समझ में आ गई तो यह वाला पार्ट आप भी मिटा रहा हूँ तो यह तो असार आ गया अब आपको a plus b की value चाहिए थी पस तो आपने क्या किया a plus b minus 1 is equal to 4 और a plus b minus 1 is equal to minus 4 तो a plus b minus 1 उदर जाएगा तो कितना आ जाएगा 5 और a plus b minus 1 उदर जाएगा तो कितना आएगा minus 3 तो यह आपके क्या आगए answers आ गए समझ में है तो a plus b की value मांग रहा था तो उसकी value कितनी 5 और minus 3